आज का टॉपिक है बिहार का प्रशासनिक स्वरूप, जो महत्वपूर्ण टॉपिक है जहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उसको कवर करते हुए तेजी से चार पांच टॉपिक जो भी महत्वपूर्ण है पॉलिटिकल साइंस के बिहार के स्पेसिफिक, वो टॉपिक कर लेते हैं। निश्चित रूप से तीन चार क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहाँ से पूछे जाते हैं और पूछे गए भी हैं टीआरई वन में, टीआरई टू में। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन है कि बिहार का प्रशासनिक स्वरूप के तहत हम लोग पढ़ेंगे कि बिहार की स्थापना कब हुई। तो आप लोग को पता होगा कि 22 मार्च को बिहार स्थापना दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं। ठीक है, तो याद रखना है कि 22 मार्च 1912 को बंगाल से अलग हटकर के एक नया राज्य बना, उसका नाम था बिहार। तो बंगाल से कब? तो 22 मार्च 1912 को एक नया राज्य बना जिसकी घोषणा हुई, वो था बिहार, 22 मार्च को। ठीक है, तो 22 मार्च 1912 बंगाल से अलग होकर के बिहार का निर्माण हुआ। फिर बिहार से अलग होकर के 1 अप्रैल 1936 को, 1 अप्रैल 1936 को बिहार से उड़ीसा एक अलग राज्य बना। आगे चल करके फिर बिहार का बंटवारा 1936 ईस्वी में होगा। 1 अप्रैल 1936 को बिहार से जो बिहार का दक्षिणी पार्ट था उसको अलग करके एक उड़ीसा राज्य बनाया गया। फिर आगे चल करके 15 नवंबर 2000 ईस्वी को बिरसा मुंडा के जन्मदिन के अवसर पर बिहार से एक नया राज्य बना झारखंड। ठीक है, तो ये तीनों क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। बिहार की स्थापना कब हुई, बिहार से उड़ीसा कब अलग हुआ और झारखंड राज्य का निर्माण कब हुआ। ये तीनों क्वेश्चन बीपीएससी के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब देखिए, राज्य या किसी भी राज्य का, बिहार का ही नहीं वरन किसी भी राज्य का जो सरकार के तीन इकाइयाँ होती है, एक विधायिका होता है जो कानून बनाती है, कार्यपालिका उसको लागू करवाती है, ठीक है, न्यायपालिका न्याय की बात करती है। अगर सही ढंग से लागू नहीं कर पा रही है कार्यपालिका तो उसको दिशा निर्देश देने का भी काम न्यायपालिका का होता है। जनता को न्याय दिलाने का भी कार्य न्यायपालिका का होता है। अगर विधायिका और कार्यपालिका सही से कर्तव्य निर्वहन नहीं कर रहे हैं तो न्यायपालिका उसमें जो है हस्तक्षेप करते हुए न्याय की बात करती है। तो विधायिका मतलब विधि बनाने वाला, कानून बनाने वाला होता है विधायिका, कार्यपालिका लागू करवाने वाला होता है और न्यायपालिका अगर सही तरीके से लागू नहीं हो रहा है तो उसको सही तरीके से लागू करवाने में भूमिका निभाता है। ठीक है, अब विधायिका की बात करें तो विधायिका में आपका क्या होता है, एक विधानसभा और एक विधान परिषद होता है।
विधान परिषद उच्च सदन होता है। जिस प्रकार से आपने पढ़ा होगा, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति तीनों संसद के अंग होते हैं। जिस प्रकार से राज्यसभा जो होता है, राज्यसभा क्या होता है तो उच्च सदन होता है। उसी प्रकार से राज्य स्तर का जो उच्च सदन होता है वो विधान परिषद होता है। उच्च सदन मतलब इसलिए कहा जाता है कि जो यहाँ के प्रतिनिधि होते हैं वो डायरेक्ट जनता के द्वारा चुन करके नहीं आते, बल्कि इनको जो यहाँ पे रहते हैं वो हमारे प्रतिनिधि के बीच से चुन करके जाते हैं। जैसे जनता किसको चुनती है? प्रतिनिधि को। अब प्रतिनिधि जिसको चुनती है वो राज्यसभा में जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे डायरेक्ट रूप से जनता पार्टिसिपेट नहीं करती है, जनता अपने प्रतिनिधि को चुनती है, प्रतिनिधि फिर राज्यसभा में उनको भेजती है चुन करके। तो कहने का अर्थ है कि यह उच्च सदन इसीलिए हो जाता है, ठीक है। और यह एक अस्थाई सदन होता है, यह एक क्या है? अस्थाई सदन है। इसका विघटन नहीं होता है, इसका कभी भी विघटन नहीं हो सकता, इसका कभी भी विघटन आपका नहीं हो सकता है, ठीक है। बिहार में इसकी स्थापना जो विधान परिषद है, जो उच्च सदन है, सभी राज्य में विधान परिषद है भी नहीं, मात्र छह राज्यों में ही विधान परिषद है, जिसमें जो बड़े राज्य हैं जैसे बिहार हो गया, महाराष्ट्र हो गया, यूपी हो गया, ठीक है, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु है, राजस्थान है, इसी प्रकार से छह जो बड़े बड़े राज्य हैं उसी में विधान परिषद है, इतना याद रखिएगा। इसका जो निर्वाचन होता है उसमें जो टोटल जितना सीट होता है राज्यसभा का, जैसे बिहार में 243 सीट है, जिसके पास 122 सीट आ जाता है वो बहुमत में आ जाती है पार्टी और सरकार बना लेती है, जैसा कि आप लोग को पता ही होगा। तो इसका एक तिहाई भाग लगभग इसका कम से कम जो है आ, मतलब न्यूनतम ये आंकड़ा रखा गया है कि 243 का एक तिहाई भाग, ठीक है, एक तिहाई भाग जो है वो आपका विधान परिषद होना चाहिए, ठीक है, एक तिहाई से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक, इसके सदस्य की संख्या। तो बिहार में 75 कुल सदस्य की संख्या है। ये क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं। विधान परिषद में सदस्यों की संख्या कितनी है? तो 75। इसमें 75 में से एक तिहाई सदस्यों का निर्वाचन राज्य के विधानसभा के सदस्य जो होते हैं वो चुन करके भेजते हैं। उसके बाद उसका एक बटे बारहवां भाग जो है, जो ग्रेजुएट लोग होते हैं वो चुन करके भेजते हैं। ग्रेजुएशन के दो चार साल बाद जो है ये लोग वोट दे पाते हैं और ये चुन करके भेजते हैं। फिर एक बटे बारहवां भाग सदस्य शिक्षक प्रतिनिधि होते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो है विधान परिषद उस सदन का निर्माण होता है।
अब देखिए यहाँ पे है विधानसभा। विधानसभा निम्न सदन होता है। विधानसभा जैसे आपका केंद्र स्तर पे लोकसभा होता है, डायरेक्ट जनता अपने प्रतिनिधि को चुन करके देती है, एमपी को, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को। उसी प्रकार से राज्य स्तर पर एमएलए होते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, जिसमें कि बिहार में 243 सीट है, कार्यकाल 5 वर्षों का होता है। ये अस्थायी सदन होता है, 5 वर्ष पे इसका विघटन हो जाता है, जिसमें कि 243 में 242 वयस्क मताधिकार के आधार पर चुन करके जाते हैं। एक सीट एंग्लो इंडियन के लिए होता है रिजर्व, ठीक है, लेकिन वर्तमान में 242 सीट पे ही आपका चुनाव होता है, एक सीट एंग्लो इंडियन के लिए नहीं आरक्षित है, ठीक है। तो मेन रूप से ये जानिए कि जो 243 सीट है उसमें 242 पे ही आपका वर्तमान में चुनाव होता है। एक एंग्लो इंडियन, एंग्लो इंडियन का अर्थ होता है कि उसकी माता भारतीय मूल की होगी और पिता जो है वो यूरोपियन मूल का होगा, तो उसको एंग्लो इंडियन कहा जाता है, ठीक है, यूरोपियन होना चाहिए। चलिए, कार्यपालिका, ये था विधायिका, अब है कार्यपालिका। कार्यपालिका का जो प्रधान होते हैं वो राज्यपाल होते हैं, राज्य स्तर पे राज्यपाल होते हैं, इनकी अवधि 5 वर्ष का होता है। मुख्यमंत्री को यही नियुक्त करते हैं और ये केंद्र का प्रतिनिधि राज्य में कर, करते हैं, यानी कह सकते हैं कि संदेशवाहक के रूप में काम करते हैं, यानी जो भी सूचना राज्य का है वो केंद्र तक पहुंचाते हैं, राष्ट्रपति तक सूचना पहुंचाते हैं। अनुच्छेद 217 के तहत राष्ट्रपति न्यायाधीश की नियुक्ति राज्यपाल के परामर्श से ही करता है। तो ये भी बात है कि अगर किसी राज्य के हाईकोर्ट का अगर न्यायाधीश की नियुक्ति करना है तो राष्ट्रपति के द्वारा तो होता है, लेकिन उसको परामर्श देने का काम राज्यपाल ही करते हैं। और न्यायपालिका के रूप में तीसरा जो अंग है, तीसरा जो स्तंभ है न्यायपालिका, उसमें अनुच्छेद 214 के तहत प्रत्येक राज्य में एक उच्च न्यायालय की स्थापना की गई है और अपने बिहार में भी उच्च न्यायालय की स्थापना हो चुकी है। पटना हाईकोर्ट 1916 ईस्वी में ही आपका हाईकोर्ट बन चुका था, 3 फरवरी 1916 को। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है कि पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी, तो याद रखिएगा 3 फरवरी 1916 को, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? 3 फरवरी 1916 को। देखिए ये बिहार स्पेसिफिक मैं आपको अभी बता रहा हूं, नहीं इंग्लिश लिटरेचर का नहीं, मैं इंग्लिश नहीं पढ़ाता हूं, ठीक है। 40 नंबर बस पढ़ लीजिए, बाकी वो अपना देख लीजिएगा, पास कर जाइएगा। 40 नंबर में 30 इधर से स्कोर कर लीजिए, उधर अगर आप तुक्का भी मारिएगा, कुछ आता भी होगा तब भी पास कर जाइएगा, ठीक है। तो 40 में स्कोर कर लीजिए जितना ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते।
ये सब क्वेश्चन बहुत हिट लिस्टेड क्वेश्चन है बीपीएससी का, खास करके आप देखे होंगे एग्जाम में पूछा भी है और पूछेगा भी। प्रशासनिक इकाई में आप देखिए बिहार में या अन्य राज्य में भी प्रमंडल स्तर का होता है, जैसे बिहार में नौ प्रमंडल है, जिला की संख्या अड़तीस है, फिर अनुमंडल होता है, उसके नीचे प्रखंड होता है, उसके नीचे ग्राम पंचायत होता है। तो प्रशासनिक इकाई इन सब में बटा हुआ है बिहार में। बिहार में सचिवालय का गठन जो है वो कब हुआ था? तो 1912 ईस्वी में ही हो गया था। उस समय आठ विभाग थे, 1955 में चौंतीस विभाग थे, ये याद रखना है। वर्तमान में प्रमंडल की संख्या नौ है और इसके जो सर्वोच्च पदाधिकारी होते हैं उनको क्या कहा जाता है? जो सर्वोच्च अधिकारी या पदाधिकारी होते हैं उनको कमिश्नर कहा जाता है। अड़तीस जिला है, ये सब क्वेश्चन आपको पूछते रहता है। जिला का प्रधान जिलाधिकारी जो डीएम बोलते हैं, जिला मजिस्ट्रेट होते हैं। अनुमंडल के पदाधिकारी अनुमंडलीय पदाधिकारी होते हैं, जिसकी संख्या बिहार में 101 है, जिसको आप लोग एसडीएम या एसडीओ बोलते हैं। एसडीएम की संख्या कितनी है? तो 101 है। प्रखंड की संख्या प्रखंड विकास पदाधिकारी होते हैं प्रखंड में, बीडीओ जिनको बोलते हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, उसकी संख्या 534 है। प्रारंभिक चिकित्सा, प्रारंभिक शिक्षा, राहत एवं पुनर्वास, कृषि विकास, पशुधन विकास, अलग अलग विभाग के भी अधिकारी होते हैं। बिहार में ग्राम पंचायत का जो गठन किया गया अनुच्छेद 40 के तहत, ग्राम पंचायतों की संख्या, ग्राम पंचायत मतलब पांच गांवों का एक समूह होता है जिसका एक मुखिया सरपंच चुने जाते हैं। तो टोटल पूरे बिहार में 8406 याद रखिएगा पंचायत है। कितने पंचायत हैं बिहार में? तो 8406 पंचायत हैं। और इम्प्लीमेंट जो हुआ है पंचायती राज व्यवस्था का बिहार में, वो तिहत्तरवां, बिहार ही नहीं वरन पूरे देश में भी जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ है उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में, 25 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को, उसी के तहत क्या हुआ था कि पूरे भारत में पंचायती राज व्यवस्था को अनिवार्य कर दिया गया और इसको डीपीएसपी से हटाकर, मतलब डीपीएसपी में भी है, और इसके अलावे इसको संविधान का अनुच्छेद 243 ख में भी रखा गया है। और अनिवार्य रूप से पंचायत का गठन करना, मुखिया सरपंच का चुनाव आप देखते होंगे कि बिहार में भी पाँच वर्ष पे हो रहा है। तो ये उन्नीस सौ तिरानवे के बाद जो है यह नियम आया और उसके बाद पाँच पाँच वर्ष पे जो है चुनाव की प्रक्रिया हो रही है। संविधान अनुच्छेद 243 ख त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की बात करता है। त्रिस्तरीय के अंतर्गत आप देख सकते हैं सबसे निचला जो जनता से जुड़ा हुआ जो स्तर है वो ग्राम स्तर है। उसके ऊपर मध्यवर्ती स्तर में ब्लॉक स्तर के होते हैं, जैसे पंचायत समिति के अध्यक्ष हो गए, जिला स्तर पे जिला परिषद अध्यक्ष होते हैं और ग्राम स्तर पे गांव का मुखिया होते हैं। तो ये प्रधान होते हैं। और त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा लाया गया था। तो ये सब भी क्वेश्चन आपको पंचायती राज व्यवस्था में पूछा जा सकता है। अनुच्छेद कितना के तहत, तो 243 ख। केमा संविधान संशोधन, तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन, ठीक है। अनुच्छेद 243 घ के तहत आरक्षण की बात की गई है। जनसंख्या के आधार पर आरक्षण दिया जाता है। पटना नगर निगम की स्थापना उन्नीस सौ बावन ईस्वी में की गई थी, तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पटना नगर निगम की स्थापना कब की गई थी, तो उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। इसका जो अध्यक्ष होते हैं वो मेयर कहलाते हैं। नगर निगम के अध्यक्ष कौन होते हैं, मेयर होते हैं, और उनका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। अभी पटना में वार्डों की संख्या सड़सठ हो गई है, पहले संतावन थी अब सड़सठ है। बिहार में नगर निगम जो टोटल हैं वो ग्यारह हैं। ये बढ़ते घटते रहता है, तो करंट अफेयर्स का डाटा होता है ये, तो इसको थोड़ा सा नेट से भी सर्च मार करके देख लीजिएगा वर्तमान में नगर निगम कितने हैं, ठीक है। बिहार मानवाधिकार आयोग का गठन कब हुआ, तो तीन जनवरी दो हज़ार ईस्वी को इसका गठन हुआ। फिर 25 जून 2008 को इसका पुनर्गठन हुआ। बिहार राज्य महिला आयोग के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है श्री सुश्री अंजुम एरा। बिहार लोक सेवा आयोग का गठन अनुच्छेद 315 के तहत किया गया है और इसका गठन उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में हुआ था। और इनके जो अध्यक्ष होते हैं उनका कार्यकाल छः वर्ष का होता है या बासठ वर्ष आयु पूरा होने तक। तो अभी अतुल प्रसाद जी जो रिटायर हो गए तो उनका उम्र बासठ वर्ष पूरा हो चुका था, इसीलिए वो जो है यहाँ से रिटायर हो गए, ठीक है। तो या तो छः वर्ष रहते, कम एज रहता है इनका तो, या तो बासठ वर्ष पूर गया तो ये रिटायर हो जाते हैं, ठीक है, वहाँ से पद को छोड़ना पड़ता है। लिखा हुआ है इसमें जो पहले होता है। आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की जो नियुक्ति होती है, ठीक है, मंत्रिपरिषद की सलाह पर राज्यपाल द्वारा किया जाता है। प्रथम अध्यक्ष जो बीपीएससी के बने थे वो राजधारी सिंह बने थे। तो यहाँ से एक आध क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं, इसीलिए हमने इस टॉपिक को करा दिया, जिससे कि अगर यहाँ से क्वेश्चन आए तो आप लोग इजीली बना लेंगे। बाकी नोट्स बिहार स्पेशल वाला आप लोग देख लीजिएगा। अब हम लोग देखेंगे बिहार की जनसंख्या रिपोर्ट। एक से दो क्वेश्चन फिक्स रहता है यहाँ से, आपके एग्जाम में निश्चित रूप से यहाँ से क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे।
अरे भाई डीएम होता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जिला के अधिकारी होते हैं, एसडीएम होता है आपका अनुमंडल लेवल पे, दोनों में डीएम का पावर अधिक होगा। ये सब तो छोटी छोटी बात है। सर इस बार कट ऑफ कितना? अरे भाई कट ऑफ कितना जाएगा सर, बहुत कंफ्यूजिंग टॉपिक है आज का, कोई कंफ्यूजिंग नहीं है, अच्छे से देखिए, उसमें आपका कंटेंट में रखा हुआ, अभी मैं तेजी से आपको बता रहा हूँ, बाकी उसको अच्छे से हमने समझा रखा है हर एक लेवल के। पॉलिटिकल साइंस में जाइएगा, सोशल साइंस में पॉलिटी को अच्छे से पढ़िएगा, सब समझ में आ जाएगा। बहुत आसान सा टॉपिक है ये, कोई कंफ्यूजिंग का टॉपिक है ही नहीं है। ये सब बेसिक चीज़ है, ये तो आम नागरिक गांव में जाइएगा, चाय दुकान पे बैठ जाइएगा, पूछिएगा, सब बता देगा आपको। ये लो, ये सब जानकारी तो आम लोग का की जानकारी है। पॉलिटी जो है, राजनीति विज्ञान जो है, जो मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ, आप बिहार में कहीं पे जाइए, बच्चे बच्चे लगभग लोग जान रहे हैं ये सब चीज़। वार्ड कमिश्नर से लेके मुखिया सरपंच क्या है नहीं है सब जान रहा है। तो आप लोग तो पढ़ लिख रहे हैं, एसडीएम डीएम ये सब सब जान रहे हैं। एसडीएम अनुमंडल लेवल के, के होते हैं, डीएम जिला के अधिकारी होते हैं, तो पावर किसके पास होगा? जिला के अधिकारी के पास होगा ना। ये सब तो बेसिक चीज़ है। चलिए, भारत में जनगणना की शुरुआत 1872 ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? 1872 ईस्वी में, याद रखिएगा, लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुआ था सर्वप्रथम। तो ये भी क्वेश्चन पूछा है कि जनगणना की शुरुआत सर्वप्रथम किसके शासनकाल में हुआ था, तो याद रखिएगा लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुआ था और 1872 ईस्वी में हुआ था। बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है भारत में। और वही प्रत्येक 10 वर्ष पे जनगणना की शुरुआत 1881 में लॉर्ड रिपन के काल में हुआ था। ठीक है, यानी अब प्रत्येक 10 वर्ष पे आपकी जनगणना की जाती है। पहली नियमित एवं 10 वर्षीय अंतराल पे जनगणना की शुरुआत लॉर्ड रिपन ने किया था। तो कई बार पूछेगा कि सर्वप्रथम जनगणना की शुरुआत किसने की थी, तो लॉर्ड मेयो याद रखिएगा 1872। लेकिन अगर पूछेगा कि प्रत्येक वर्ष नियमित रूप से जनगणना की शुरुआत कब से हुई है, तो लॉर्ड रिपन से हुआ है 1881 से। ठीक है, और प्रत्येक 10 वर्ष पे आपकी जनगणना की जाती है। जनगणना का संपूर्ण कार्य का जो अधिकारी होते हैं वो रजिस्ट्रार जनरल होते हैं। जनगणना आयुक्त भी उनको कहा जाता है, जो भारत सरकार के गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करते हैं। जनसंख्या वृद्धि दर में सबसे ज़्यादा कमी 1921 में हुआ था। अब कहिएगा क्यों, इसको क्यों महान विभाजक? चूंकि यहाँ माइनस में जनसंख्या पूरे देश में, बिहार में भी माइनस में जनसंख्या चला गया था। क्यों? तो पहला रीजन तो था आपका प्रथम विश्व युद्ध के जो दूरगामी परिणाम हुए, साथ साथ बंगाल में अकाल आ गया था, भूखमरी से बहुत ज़्यादा लोग मरे। फिर आपका बीमारी जैसे प्लेग, हैजा, ये सब का प्रकोप बहुत ज़्यादा भारत में बढ़ चुका था और बिहार में भी बढ़ गया था 1920 के आसपास, यानी प्रथम विश्व युद्ध के बाद की घटना है। तो जनसंख्या बहुत ज़्यादा यहाँ पे घटी थी, तो इसीलिए इसको महान विभाजक वर्ष के रूप में भी 1921 को जनगणना का महान विभाजक वर्ष भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो ग्रोथ रेट है वो माइनस में चला गया था जनसंख्या का।
ठीक है, चलिए बिहार में आपको पता है जिला की संख्या अड़तीस है, कई लोग उनचालीस बोल देते हैं, उनचालीसवां प्रस्तावित है जो कि बाढ़ एक नया जिला बनने वाला है, लेकिन अभी बना नहीं है। पटना से हट करके बाढ़ बनेगा, जब बन जाएगा कंफर्म हो जाएगा तब उनचालीस करेंगे, अभी अड़तीस ही है। जनसंख्या याद रखिएगा साढ़े दस करोड़ टोटल है, जिसमें याद रखिएगा साढ़े पाँच करोड़ राउंड फिगर में पुरुष है और पाँच करोड़ याद रखिएगा राउंड फिगर में ही महिला है। अब वहाँ देख लीजिएगा ऑप्शन में साढ़े दस करोड़ टोटल हो गया, साढ़े पाँच पाँच, ठीक है, साढ़े पाँच पुरुष पाँच महिला याद रखना है। जो 2001 से 2011 के बीच में जो जनगणना वृद्धि दर हुआ, जनसंख्या का जो वृद्धि हुआ वो 25.4% की वृद्धि हुई और बिहार उसमें छठे स्थान पर रहा। अगर देखा जाए जनसंख्या घनत्व के मामले में प्रति वर्ग इकाई किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या के बारे में, तो बिहार एक नंबर पे आता है, यानी बिहार का जनसंख्या घनत्व पूरे देश की जनसंख्या घनत्व से सर्वाधिक है। यानी बिहार का जो जनसंख्या घनत्व है प्रति वर्ग किलोमीटर में लोगों के जो संख्या है रहने का वो 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, जो कि पूरे देश में एक नंबर पे आता है बिहार। अब देखिए यहाँ पर है जीरो से छः आयु की जनसंख्या है, इसके मामले में बिहार दूसरे नंबर पे है। लिंगानुपात, लिंगानुपात होता है प्रत्येक एक हज़ार पुरुष पे महिलाओं की संख्या, तो इसमें लिंगानुपात में जो संपूर्ण अगर देखा जाए तो 918 महिलाएं हैं 1000 पुरुष पर, 1000 पुरुष पर कितनी महिलाएं हैं तो 918 है। लेकिन अगर देखा जाए जीरो से छः वर्ष की आयु के वर्ग का तो इसमें बढ़ा है 935 हो गया है। कितना हो गया 935। साक्षरता दर ओवरऑल इकहत्तर प्रतिशत याद रखिएगा, उसी में अगर सॉरी ओवरऑल इकसठ परसेंट याद रखिएगा, अगर पुरुष पूछे तो इकहत्तर, महिला पूछे तो इक्यावन, यानी दस दस का घटाना है आपको, ठीक है। बीच में जो एवरेज है तो इकसठ और पुरुष है तो इकहत्तर, महिला है तो इक्यावन, बस राउंड फिगर याद रखिएगा, पॉइंट में आपको उतना याद करने की आवश्यकता नहीं है, वहां आप ऑप्शन में खोज ही लीजिए। ये क्वेश्चन पूछा भी गया था। तो औसत जो साक्षरता दर है वो इकसठ है, पुरुष का इकहत्तर है, महिला का इक्यावन है, ठीक है। अनुसूचित जाति जो है, जो एससी है, उनकी संख्या लगभग सोलह प्रतिशत याद रखिएगा। जो एसटी है उनकी संख्या एक दशमलव तीन प्रतिशत है। नगरीकरण यानी शहरीकरण बिहार का जो है ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत है, यानी अभी भी लगभग नवासी प्रतिशत लोग गांव में ही निवास करते हैं बिहार में, नगरीकृत जगह पे नहीं रहते हैं। राज्य की जनसंख्या भारत की कुल जनसंख्या का लगभग आठ दशमलव छः प्रतिशत है।
और पूरे देश में बिहार का स्थान तीसरा है जनसंख्या के मामले में। घनत्व के मामले में पहला, जनसंख्या घनत्व के, जनसंख्या घनत्व की बात करें, घनत्व में आपका बिहार पहला स्थान पे है, जबकि ओवरऑल जनसंख्या की बात करें उसमें उत्तर प्रदेश एक नंबर पे है, दो नंबर पे महाराष्ट्र है और तीन नंबर पे बिहार है। अगर क्षेत्रफल के हिसाब से देखा जाए तो यह तेरहवें नंबर का राज्य है। क्षेत्रफल के हिसाब से एक नंबर पे आपका राजस्थान आता है और बिहार तेरहवें नंबर पे आता है, जो कि कुल भारत का दो दशमलव आठ छः प्रतिशत भूमि पर बिहार फैला हुआ है। ठीक है, बस ये याद रखिएगा। 2001 से 11 में 25.4 की वृद्धि हुई, जो कि देश के जो औसतन वृद्धि है, राष्ट्रीय वृद्धि जनसंख्या 17.7 है, उससे 7.7 प्रतिशत अधिक रही। यानी भारत ने जो 2001 से 11 के बीच में बीच में जनसंख्या की वृद्धि की, वह देश स्तर से भी 7.7 प्रतिशत ज़्यादा किया। ठीक है, सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि मधेपुरा में हुआ, सेकेंड स्थान पर किशनगंज रहा। न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि गोपालगंज और दरभंगा में रहा। ठीक है, गोपाल कृष्ण भगवान है तो वहाँ महिलाओं की स्थिति भी बेहतर होगी और साथ साथ यानी लिंग अनुपात में भी गोपालगंज एक नंबर पे है और न्यूनतम जनसंख्या भी है यहाँ पे वृद्धि में, और सबसे ज़्यादा मधेपुरा में। सर्वाधिक जनसंख्या पटना में है, आप देख ही रहे कितनी घनी आबादी वाला है। और दूसरा नंबर पे पूर्वी चंपारण है। न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला में जो देखिए, चूंकि ये बड़ा जिला है तो स्वाभाविक है जनसंख्या भी ज़्यादा होगी। न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला जो है शेखपुरा है, छोटा जिला है, लखीसराय को काट के बना है, तो छोटा जिला है तो जनसंख्या भी कम ही होगी। जनसंख्या घनत्व तो नहीं है, टोटल क्षेत्रफल में रहने वाले लोगों की संख्या है, इसीलिए शेखपुरा में कम आबादी है। शिवहर और भी छोटा जिला है तो यहाँ पर भी बहुत कम आबादी है, दूसरे नंबर पे शिवहर आता है। जनसंख्या घनत्व तो भारत का तीन सौ बिरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, जबकि बिहार का ग्यारह सौ छह है, जिसमें बिहार एक नंबर पे आ जाता है। जनसंख्या घनत्व की बात करें तो उसमें जिला में आपका शिवहर एक नंबर पे आ जाता है, जबकि जनसंख्या में वो आपका सबसे कम में दूसरे नंबर पे आता है। पटना में आपका दूसरा स्थान है घनत्व में अट्ठाईस सौ तेईस। न्यूनतम घनत्व वाला जिला जो है आपका कैमूर भभुआ चार सौ अट्ठासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, और दूसरा जमुई है। साक्षरता दर अभी तुरंत हमने ऊपर बताया ही, भारत की साक्षरता दर कितनी है? तिहत्तर प्रतिशत, जबकि बिहार की साक्षरता औसतन साक्षरता दर इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत है। बिहार साक्षरता की दृष्टि से अगर राज्य की केवल बात करें तो उनतीसवां स्थान है, अब अट्ठाईसवां हो जाएगा चूंकि अट्ठाईस राज्य ही हैं। और अगर संपूर्ण भारत और केंद्र शासित प्रदेश को जोड़ दिया जाए तो उसमें बिहार का स्थान जो है छत्तीसवां स्थान, यानी अंतिम पद पर बना हुआ है, अंतिम क्रम में है। बिहार राज्य का केवल रोहतास जिला ही जो है राष्ट्रीय साक्षरता से ऊपर है। जो राष्ट्रीय साक्षरता दर है तिहत्तर प्रतिशत, उससे ऊपर मात्र एक रोहतास है जिसका कि साक्षरता दर कितना है तिहत्तर दशमलव तीन सात प्रतिशत। बाकी दो नंबर पे सत्तर प्रतिशत से पटना दो नंबर पे है। न्यूनतम साक्षरता पूर्णिया में है, औसतन साक्षरता मात्र इक्यावन दशमलव आठ है जो कि न्यूनतम है। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता रोहतास में है, न्यूनतम पुरुष साक्षरता पूर्णिया में है। सर्वाधिक महिला साक्षरता रोहतास में ही है और महिला साक्षरता में सबसे खराब रैंक सहरसा का है। तो ये सब आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। लिंगानुपात किसको बोलते हैं? प्रत्येक एक हजार पुरुषों पे महिलाओं की संख्या। 2011 के अनुसार बिहार का लिंगानुपात 918 समान। अगर पूछ दे जीरो से छह वर्ष की आयु के बच्चों के बीच में, तो उस स्थिति में आपको क्या बोलना है, 900, आ, उस स्थिति में 935 बोलना है। और भारत का अभी लिंगानुपात कितना है, 943 है, पूरे भारत का 943 है, जबकि बिहार का ओवरऑल लिंगानुपात 918 है। जीरो से छह वाला पूछे तब आपको 935 बोलना है। सर्वाधिक लिंगानुपात गोपालगंज का है, एक नंबर पे है, कृष्ण है, गोपाल याद रखिए, गोपाल कृष्ण को कहा जाता है। तो महिलाओं की स्थिति अच्छी होगी, महिला ज्यादा है, दस सौ इक्कीस, एक हजार इक्कीस। सिवान दूसरे स्थान पे, न्यूनतम लिंगानुपात में मुंगेर है। अब देखिए जहाँ गन फैक्ट्री होगा, जहाँ क्राइम होगा, जहाँ बंदूक होगा, जहाँ ये सब होगा, तो वहाँ महिला सुरक्षित नहीं होगी, तो स्थिति खराब होगी। ऐसे आप याद कर सकते हैं मुंगेर, मुंगेर का महिला के लिंगानुपात में सबसे खराब रैंक है, मात्र आठ सौ छिहत्तर महिला ही एक हज़ार पुरुष पे है। दूसरा है भागलपुर का, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये सब हो गया आपका ऊपर में भी। चलिए ये सब चीज़ वही चीज़ रिपीट हो गया है, ये सब देख लीजिएगा अच्छे से। हिंदू लगभग बिरासी दशमलव छः नौ प्रतिशत है, हिंदू का लिंगानुपात नौ सौ पंद्रह है, साक्षरता सैंतालीस दशमलव नौ प्रतिशत है। सबसे ज़्यादा जो सर्वाधिक साक्षरता दर है बिहार में वो है जैन मतावलंबियों का, ठीक है। जैन मतावलंबी जो है वो सबसे ज़्यादा साक्षर बिहार में है। जैन का जो साक्षरता दर है वो है आपका तिरानवे दशमलव तीन प्रतिशत, ठीक है। कितना है? तिरानवे। तो सबसे ज़्यादा जैन धर्म के मानने वाले लोग यहाँ पर साक्षर हैं। और सबसे खराब स्थिति अगर देखा जाए तो मुस्लिम धर्म से जुड़े लोगों का है, मात्र बयालीस प्रतिशत ही साक्षरता दर है, ठीक है।
लिंगानुपात की बात करें तो सर्वाधिक लिंगानुपात ईसाई मतावलंबी का है बिहार में, जबकि साक्षरता जैन मतावलंबी का है। सबसे कम साक्षरता दर मुस्लिम का है, लिखा हुआ भी है। बिहार में औसत शिशु जन्म दर सत्ताईस दशमलव सात प्रति हजार है और मृत्यु दर चौवालीस प्रति हजार है। बिहार में पुरुष महिला की औसत आयु क्रमशः पुरुष का पैंसठ दशमलव पाँच और महिला का छियासठ दशमलव दो है। राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग की स्थापना ग्यारह मई दो हज़ार ईस्वी को हुई थी और बिहार में औसत मृत्यु दर छः दशमलव सात प्रति हजार है। तो यहाँ से निश्चित रूप से जितना चीज़ हमने अभी आपको बताया, तो दो क्वेश्चन फिक्स रखिए, निश्चित रूप से आपके एग्जाम में पूछे ही पूछे जाएंगे, ठीक है। नहीं पूछने का तो कोई बात ही नहीं मिलता उठता है। अब देखिए बिहार के कुछ पत्र साहित्य हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, तो एक बार अच्छे से देख लीजिए, सुन लीजिए। उम्मीद कर सकते हैं यहाँ से क्वेश्चन निश्चित रूप से एक आध क्वेश्चन तो आ ही जाएगा आपके एग्जाम में, ठीक है। और बीपीएससी है, कौन सा क्वेश्चन पूछ देगा कहना मुश्किल है, तो हम लोग का काम है कि हर एक टॉपिक को अच्छे से कवर करके जाएं जिससे कि आपके एग्जाम में दिक्कत ना हो। हिंदी साहित्य के स्वर्ण युग की शुरुआत बीसवीं शताब्दी के प्रथम चतुर्थांश में हुआ। बीसवीं शताब्दी मतलब उन्नीस सौ से दो हज़ार के बीच का पीरियड होता है, बीसवीं हो गया। प्रथम चतुर्थांश यानी उन्नीस सौ पच्चीस तक का काल को ये कह रहा है। बिहार के कई प्रमुख साहित्यकार ने अपना योगदान दिया, जिसमें पंडित रामावतार शर्मा, पंडित चंद्रशेखर शास्त्री, डॉक्टर काशी प्रसाद जायसवाल, रामलोचन शर्मा इत्यादि का नाम उल्लेखनीय है। इन्होंने मात्र बिहार में ही नहीं अब तो सारे देश में ख्याति अर्जित की है। आधुनिक हिंदी का इतिहास अठारहवीं शताब्दी के भारतेंदु हरिश्चंद्र, आप लोग हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान, ये सब भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा लिखा गया है। इनकी समस्त कृतियां बिहार के खड़ग विलास प्रेस से ही प्रकाशित होती थी। ऐसे ये यूपी के हैं शायद भारतेंदु हरिश्चंद्र, लेकिन इनकी सारी कृतियां बिहार के खड़ग विलास प्रेस से ही प्रकाशित होती थी। और बिहार के प्रमुख साहित्य और उसकी कृतियां, उनके साहित्यकार, उनकी कृति क्या क्या वो देखिए। वाणभट्ट, कादम्बरी, हर्षचरितम, हर्षचरित के ही दरबार में रहते थे वाणभट्ट, बिहार के ही हैं। चंडी शतक, हर्षचरितम, कादम्बरी वाणभट्ट की रचना। कादम्बरी बार बार पूछा गया है, हर्षचरितम भी पूछा जा सकता है। रामधारी सिंह दिनकर जो कि राष्ट्रकवि के रूप में भी जाने जाते हैं, इनकी रचना उर्वशी है, रेणुका है, हुंकार है। कई बार पूछ देगा कि इनमें से कौन सी रचना रामधारी सिंह दिनकर जी की नहीं है, तो आपको पता होना चाहिए कौन कौन सी रचना है।
उर्वशी, रेणुका, हुंकार, रश्मि रथी, परशुराम की प्रतिज्ञा, ये सारे जो साहित्य हैं वो रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा लिखा गया। फणीश्वरनाथ रेणु, मैला आंचल, जुलूस, पलटू बाबू रोड, दीर्घतिया, ये सब फणीश्वरनाथ रेणु का है। देवकी नंद नंदन खत्री, ये क्वेश्चन कई बार पूछा है बीपीएससी। ये चंद्रकांता जो कहानी है, चंद्रकांता आप लोग पहले टीवी सीरियल पे भी होता था, एक राजतंत्र का षड्यंत्र की कहानी है ये, देवकी नंदी नंदन खत्री के द्वारा लिखा गया चंद्रकांता। काजर की कोटरी, भूतनाथ, नौलखा हार, ये सब देवकी नंदन खत्री का है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वाला अति महत्वपूर्ण है, ये निश्चित रूप से बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं। बिहार विभूति के रूप में, बिहार के, के जुड़े हुए महापुरुष के रूप में ये जाने जाते हैं और भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी बने हैं। और इनका जो जन्म दिवस है तीन दिसंबर, इसको जो है मेधा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है तीन दिसंबर को, याद रखना है आपको। तो इंडिया डिवाइडेड, चंपारण में सत्याग्रह, बापू के कदमों में, ये सब सारे जो किताब हैं, साहित्य हैं, वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा लिखे गए हैं। ये सब बिहार से जुड़े हुए लोग हैं जिनका मैं नाम अभी आपको बता रहा हूँ। राजा राधिका रमन प्रसाद सिंह, पुरुष और नारी इनका रचना है। डॉक्टर कुमार विमल, मूल्य और मीमांसा, सर्जना के स्वर, अंगार, ये संपुट सीपी के। युग मानव बापू, युग मानव बापू, ये अभंग अनुभव, अमृत, सौंदर्य शास्त्र के तत्व आदि, ये सब जो सारे रचना है डॉक्टर कुमार विमल जी का है। आर्यभट्टीय लिखा गया आर्यभट्ट के द्वारा, संस्कृत में है। वाचस्पति, भाष्य भामती, ब्रह्म सिद्धि के टीकाकार हैं वाचस्पति मिश्र। अश्वघोष, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया बुद्ध चरित्र के बारे में। बुद्ध चरित्र जो लिखा गया है वो अश्वघोष के द्वारा लिखा गया है। महायान शाखा से जुड़े हुए हैं। महायान, श्रद्धोत्पाद संग्रह, ये भी इनकी रचना है। व्रज सूची, ये भी रचना है। चाणक्य, जिसको कौटिल्य भी कहते हैं, विष्णुगुप्त, उनकी रचना अर्थशास्त्र है। ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। राम वृक्ष बेनीपुरी, अम्रपाली, माटी के मूर्ते, चिता के फूल, संघमित्रा, संघमित्रा याद रखिएगा, अम्रपाली, ये दोनों राम वृक्ष बेनीपुरी के हैं। विद्यापति वाला अत्यंत महत्वपूर्ण है। कीर्ति पता, कीर्ति पताका, कीर्तिलता, पदावली, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। पदावली याद रखिएगा, पदावली, कीर्तिलता, कीर्ति पताका, ये बीपीएससी पूछ चुका है। तो निश्चित रूप से जो पूछा हुआ क्वेश्चन रहता है उसकी संभावना बार बार रहती है पूछने की, तो याद रखिएगा। पदावली, कीर्ति पताका, कीर्ति लता, ये जो है विद्यापति की रचना है। और ये शिव नचारी भी गाते थे, मैथिली कोकिल भी इनको कहा गया है। उसके बाद वात्स्यायन, कामसूत्र की रचना वात्स्यायन ने किया है। मंडन मिश्र, ये भी मिथिला के प्रखंड विद्वान थे। भाव विवेक, विधि विवेक इनकी रचना है।
ज्योतिश्वर ठाकुर दर्श, दर्शन रत्नाकर, वर्ण रत्नाकर जो रचना है वो ज्योतिश्वर ठाकुर जी का है। दाऊद चंद्रयान रचना है विष्णु शर्मा, ये भी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो टिक लगा रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पंचतंत्र या हितोपदेश की जो कहानी आप लोग बचपन में पढ़े होंगे, जानवर के माध्यम से जो शिक्षा देने की बात होती है, तो उसमें विष्णु शर्मा इसके राइटर हैं, साहित्यकार हैं। बाबा नागार्जुन, बटेश्वरनाथ, बलचनमा, रतिनाथ की चाची, ये बाबा नागार्जुन की रचना है। शिव सागर मिश्र, दूब जन्म छई, राहुल सांकृत्यायन, ये पूछा जा सकता है, किसान नेता भी रहे हैं। दर्शन, दिग्दर्शन, बुद्धचर्या, विनय पीटक, धम्मपद, ये राहुल सांकृत्यायन के द्वारा लिखा गया है। नलिन विलोचन शर्मा, दृष्टिकोण, मापदंड, विष दांत, साहित्य का इतिहास दर्शन, ये सब नलिन विलोचन शर्मा के द्वारा लिखा गया है। केदारनाथ मिश्र प्रभात, ज्वाला, केकई, ऋतुवंश, इनकी रचना है। जानकी वल्लभ शास्त्री, देखिए इधर जिसमें टिक लगा है वो तो एकदम याद रखिएगा, बाद बाकी एक बार देख लीजिएगा। काकली, हंस बुलाया, मन की बात, काकली, गाथा, मेघगीत, अवंतिका, चिंताहास, एक किरण, स्वझाइयाँ, दो तिनकों का घोंसला, अशुबुद्ध, अशोकवन, सत्यकाम, जिंदगी, ये बहुत सारा बुक लिखे हैं, इनका बिल्कुल नहीं पूछेगा, ठीक है। जो इक्का दुक्का बुक जो लिखे हैं ना उन्हीं का फेमस होता है और उन्हीं का जो है पूछता है बार बार, ज़्यादा जो बुक लिखा है वो पूछेगा ही नहीं आपको, ठीक है। ये शाह अजीमाबादी वाला पूछ सकता है, नक्शे पायदान, पायदार, नक्शे पायदार किसकी रचना है, तो याद रखिएगा नक्शे पायदार जो रचना है वो शाह अजीमाबादी की रचना, ये पूछ सकता है। एक दो वाला ज़्यादा पूछेगा आपको। देखिए कौन कौन में टिक लगाएं, देखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, रामधारी सिंह दिनकर, वाणभट्ट, देवकी नंदन खत्री, उसके बाद चाणक्य वाला, विद्यापति वाला, विष्णु शर्मा, ठीक है, बाबा नागार्जुन वाला देख लीजिएगा, राहुल सांकृत्यायन वाला, उसके बाद शाह अजीमाबादी का देख लीजिए, बस यही महत्वपूर्ण है। निश्चित रूप से एक क्वेश्चन आपके यहां से आपको दिखाई दे ही देगा, ठीक है। तो बहुत सारे टॉपिक हैं जहां से एक एक क्वेश्चन बीपीएससी बार बार पूछता है और फिक्स ही रहता है कि आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा, तो उन सब टॉपिक को छोड़ना नहीं है। देखिए आपको स्कोर करने के लिए हर एक टॉपिक को थोड़ा बहुत देखना ही पड़ता है, इतना आसान नहीं होगा आपको 40 में 30-35 नंबर स्कोर करना। उसके लिए आपको हर एक बिंदु से, बिहार स्पेसिफिक दृष्टिकोण से, मॉडर्न हिस्ट्री के दृष्टिकोण से, बिहार के ज्योग्राफी के दृष्टिकोण से आपको पढ़ के जाना होगा, तब जाके आप यहाँ से स्कोर करेंगे। और साइंस का जो बेसिक साइंस जो हमने पढ़ाया है उसको जाकर के जरूर देखिएगा, ठीक है। बाकी जो लोग यूट्यूब पे लिखते हैं सर मैथ पढ़ाइए, ये तो सारा कुछ कराया हुआ है, उसके लिए आपको कोर्स खरीदना होता है, मात्र 599 में कोर्स दिया जा रहा है, आप लीजिए। और जो है उसमें टेस्ट भी है, वीडियो लेक्चर भी है, हर एक टॉपिक का, जीके जीएस, इतने सस्ते में हमने आपको सारा video lecture, PDF, test series सब कुछ मैंने दिया है।
तो इसका लाभ उठाइए, कोई ज़्यादा फीस नहीं, आपका जो है एक दिन का भी फीस नहीं है, एक दिन का एक तिहाई फीस मैं आपको ले रहा हूँ, यानी एक दिन का सैलरी का आपका एक तिहाई फीस है। और इतना भी अगर आप लोग खर्च नहीं करना चाह रहे हैं तो आप सबसे बड़े महामूर्ख हैं, ठीक है। 599 में आज के डेट में क्या होता है और आपको पूरा कोर्स कंप्लीट किया जा रहा है और आपको लगता है कि अगर हमारे कोर्स से फ़ायदा आपको मिलने वाला है तो आप ज़रूर कोर्स को लेके रखिए। आपको अनुभव होगा जब आप एग्जाम में बैठेंगे, फिर आपको मेरा पढ़ाया हुआ अनुभव होगा कि हमने क्या आपको दिया, अगर नहीं देता तो क्या आपका रिजल्ट बनता, ये जरा सोचिएगा एग्जाम के बाद, ठीक है। अभी तो मैं कुछ नहीं बोलूँगा। चलिए, पत्रकारिता, पत्रकारिता है समाचार पत्र के बारे में है। बहुत सारे पत्र पत्राचार जो करने वाले व्यक्ति थे, बिहार में भी थे। समाचार पत्र के जो कह सकते हैं संपादक भी हुए बिहार में। तो यहाँ से एक आध क्वेश्चन पूछ देता है। बिहार में पत्रकारिता का आरंभ 19वीं सदी में हुआ। बिहार का प्रथम हिंदी समाचार पत्र बिहार बंधु, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है टीआरई में। बिहार बंधु बिहार का सबसे पहला हिंदी समाचार पत्र था जो कि 1874 में पटना से प्रकाशित हुआ है। तो बिहार बंधु याद रखिएगा, हिंदी समाचार पत्र है जो कि कहाँ से प्रकाशित हुआ था? पटना से। कब? तो 1874 में। तो बिहार का सबसे पहला जो समाचार पत्र है वो कौन सा है? तो बिहार बंधु, याद रखना है। इसके बाद 1875 में गुरु प्रसाद सेन द्वारा बिहार के पहले अंग्रेजी समाचार पत्र, अगर पूछेगा कि अंग्रेजी समाचार पत्र कौन सा है बिहार का, तो बिहार हेराल्ड नाम है उसका, बिहार हेराल्ड, ठीक है। ये आपका अंग्रेजी समाचार पत्र है जिसके संपादक कौन है? गुरु प्रसाद सेन, 1875 ईस्वी में, याद रखना है। अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, महेश नारायण, नंद किशोर लाल और श्री कृष्ण सहाय ने मिलकर के, ये तीनों व्यक्ति, चार व्यक्ति हो गए, सच्चिदानंद सिन्हा, महेश नारायण, नंद किशोर लाल और श्री कृष्ण सहाय ने मिलकर बिहार टाइम्स का प्रकाशन किया। पूछ देगा क्वेश्चन, बिहार टाइम्स का प्रकाशन किसने नहीं किया या संपादक में सदस्य रूप में नहीं थे, तो ये नाम दे देगा, तो अपना याद रखिएगा, सच्चिदानंद सिन्हा, महेश नारायण, नंद किशोर लाल, श्री कृष्ण सहाय, ये सब बिहार टाइम्स के प्रकाशन में थे। महेश्वर प्रसाद ने द बिहारी का प्रकाशन शुरू किया। इन पत्रिकाओं ने बिहार को पृथक प्रांत बनाने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई। तो द बिहारी का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया? तो महेश्वर प्रसाद के द्वारा किया गया। द बिहारी को वर्ष 1912 में दैनिक समाचार पत्र में परिवर्तित कर दिया गया और 1927 में इसका प्रकाशन बंद हो गया। इसके स्थान पर 15 जुलाई 1918 को द सर्च लाइट, ये क्वेश्चन कई बार बीपीएससी पूछ चुका है, द सर्च लाइट इसके पहले संपादक जो थे सैयद हैदर अली थे। द सर्च लाइट को 1930 में एक दैनिक रूप दे दिया गया, यानी दैनिक पत्र, समाचार पत्र के रूप में बना दिया गया द सर्च लाइट को। तो द सर्च लाइट आगे चल के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी इसके संपादक बनते हैं, मजरुल हक भी बनते हैं आगे चल करके, लेकिन इसकी शुरुआत 1918 में हुई थी और पहले संपादक सैयद हैदर अली ही थे। आगे चल करके द सर्च लाइट 1985 में बंद हो गया और उसके जगह हिंदुस्तान टाइम्स आप जो देखते हैं उसमें पटना संस्करण की शुरुआत हुई हिंदुस्तान टाइम्स की। द सर्च लाइट के प्रकाशन के बाद, बंद होने के बाद उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में हिंदुस्तान टाइम्स आया। तो ये सब सारे जो समाचार पत्र हैं वो बिहार से जुड़े हुए हैं। अब यहाँ पर आपके एग्जाम में देश स्तर के भी पत्राचार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसीलिए हमने यहाँ पे इंक्लूड कर दिया है सारे को। अमृत बाजार पत्रिका मोतीलाल घोष के इसके संपादक थे, बंगला भाषा में कलकत्ता से प्रकाशित हुई अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में। सोम प्रकाश ईश्वर चंद्र विद्यासागर, जो कि आपको पता होगा विधवा विवाह के लिए जाने जाते हैं, विधवा पुनर्विवाह के लिए, और सती प्रथा के लिए कौन है? राजा राम मोहन राय। बंगला में कलकत्ता से प्रकाशित हुआ। शुरुआती जो भी है वो मैक्सिमम कलकत्ता जो महानगर है वहीं से है। फिर हिंदू है, अंग्रेजी मद्रास से हुआ वीर राघवाचारी के द्वारा। केसरी बालगंगा, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा था टीआरई के एग्जाम में। केसरी पत्र जो है समाचार पत्र किसके द्वारा प्रकाशित हुआ था, कहाँ पे हुआ था? मराठी भाषा में, बम्बई में। फिर एक मराठा है बाल गंगाधर तिलक के द्वारा ही अंग्रेजी में बम्बई में। हिंदू प्रकाशित हुआ एम जी रानाडे द्वारा अंग्रेजी में बम्बई में अठारह सौ इक्यासी में। हिंदुस्तान पत्रिका जो है, जो समाचार पत्र मदन मोहन मालवीय द्वारा हिंदी में कलकत्ता से अठारह सौ उनासी में। यंग इंडिया वाला याद कीजिए, ये क्वेश्चन टीआरई के टू में पूछे गए थे। यंग इंडिया महात्मा गांधी के द्वारा अंग्रेजी में अहमदाबाद उन्नीस सौ उन्नीस में। नवजीवन ये भी महात्मा गांधी के द्वारा। हरजन ये भी महात्मा गांधी के द्वारा पुणे से। इंडिपेंडेंस मोतीलाल नेहरू के द्वारा। आज जो देखते हैं समाचार पर शिव प्रसाद गुप्ता के द्वारा। हिंदुस्तान टाइम्स के एम पनिकर अंग्रेजी दिल्ली 1920 में ये। नेशनल हेराल्ड जवाहरलाल नेहरू के द्वारा अंग्रेजी में दिल्ली से उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में। उदंत मार्तंड जुगल किशोर कानपुर से अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में। The Tribune sir Dayal Singh Majithia द्वारा अंग्रेजी में चंडीगढ़ में। अल हिलाल, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है अल हिलाल के बारे में, अबुल कलाम आजाद के द्वारा उर्दू में यह पत्र समाचार पत्र जो है प्रकाशित होता था कलकत्ता से 1912 ईस्वी में। कॉमरेड ये भी पूछा गया मौलाना मोहम्मद अली के द्वारा है अंग्रेजी में। हमदर्द मौलाना मोहम्मद अली के द्वारा है उर्दू में। गदर, गदर पार्टी द्वारा गुरुमुखी लिपि और उर्दू में सैन फ्रांसिस्को जो अमेरिका है वहां से प्रकाशित हुआ।
हिंदू पेट्रियट हरिश्चंद्र मुखर्जी के द्वारा अंग्रेजी में, सोशलिस्ट एस ए डांगे के द्वारा अंग्रेजी में, न्यू इंडिया मद्रास एनी बेसेंट के द्वारा अंग्रेजी में 1914 ईस्वी में, और कॉमनवील स्टैंडर्ड ये सब भी एनी बेसेंट के, कॉमनवील वाला भी क्वेश्चन पूछा गया है, एनी बेसेंट के द्वारा ही प्रकाशित हुआ था। तो ये सब क्वेश्चन कोई ना कोई क्वेश्चन आपको पत्र से निश्चित रूप से ही पूछ देगा, या जो इसमें से हरिजन सेवक संघ की स्थापना किसने किया, नवजीवन, यंग इंडिया, ये सब महात्मा गांधी वाला तो पूछते ही रहता है, तो अपना अच्छे से देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। अब जो टॉपिक देखिए यहाँ से भी अब हर एक देखिएगा, टी आर ई वन में भी क्वेश्चन पूछा है और टी आर ई 2.0, चूँकि शिक्षा से जुड़े हुए आप टीचर बनने वाले हैं तो निश्चित रूप से बिहार की शिक्षा जो विकास हुआ है बिहार का शिक्षा, तो निश्चित रूप से एक क्वेश्चन तो एकदम बनता ही बनता है, पूछेगा ही आपको यहाँ से एक या दो क्वेश्चन, हर एक बार पूछा है, इस बार भी आपको पूछेगा ही, तो ये भी टॉपिक आपको कवर करवा ही देते हैं। बस आप लोग सुनते रहिए, देखते रहिए और नोट्स है ही प्रिंट करवा लीजिएगा, थोड़ा बहुत देख लीजिएगा, बाकी सुन के भी आपका काम चल सकता है। एग्जाम में जब आएगा तो आप निश्चित रूप से ही बनाएंगे। अब है यहाँ पे बिहार में पाश्चात्य शिक्षा, प्रौद्योगिकी शिक्षा का विकास, यानी पाश्चात्य मतलब अंग्रेजों के द्वारा जो शिक्षा का विकास हुआ, क्योंकि पहले क्या है प्राचीन भारत में जो प्राचीन समय से जो चलता आ रहा था गुरुकुल प्रणाली, उसको समाप्त करके बिहार में भी क्या हुआ कि एक कह सकते हैं कि अंग्रेज जब यहाँ पे शासन कर रहे थे तो उन्होंने यहाँ के शिक्षा में बदलाव लाया, पूरे देश स्तर पे ही लाया, और तो बिहार भी चूंकि देश का ही पार्ट है तो निश्चित रूप से यहाँ भी बदलाव देखने को मिलेगा। बिहार में पाश्चात्य शिक्षा, प्रौद्योगिकी शिक्षा का विकास ब्रिटिश औपनिवेशिक हितों की पूर्ति के संदर्भ में हुआ है। यानी अंग्रेज लोग क्या चाह रहे थे कि काले चमड़े में गोरे दिमाग होना चाहिए, जो कि मतलब शरीर से तो इंडियन हो लेकिन मानसिक रूप से वो अंग्रेज की ही तरह सोचे, तो उसके लिए उन्होंने भारतीयों को शिक्षा देना शुरू किया था। अगर उनको पता होगा आगे चल करके ये समझदार भारतीय हमारे ही खिलाफ आगे खड़े होंगे तो वो निश्चित रूप से इनको शिक्षा नहीं देते, अंग्रेजी शिक्षा तो कम से कम नहीं देते। लेकिन उनको चाहिए था एक एम्प्लॉय जो काम कर सके सस्ते दामों में, कम रेट पे, कम मेहनत मतलब कम खर्चा में उनका जो है काम हो सके। इसके लिए उन्होंने जो है भारतीय छात्रों को यानी भारतीय लोगों को जो है एम्प्लॉय बनाने के लिए उन्होंने शिक्षा में खर्च करना शुरू किया था और अंग्रेजी शिक्षा को लाया था। ठीक है, साथ ही ब्रिटिश शिक्षा नीति का उद्देश्य शासन को लंबे समय तक बनाए रखना था। यानी जो उनकी नीति थी अंग्रेजों की, वो इसीलिए भारतीयों को अंग्रेजी शिक्षा दे रहे थे क्योंकि वो लंबे समय तक भारत में शासन करना चाह रहे थे।
और इसी संदर्भ में उन्होंने विकास भी किया है। सर्वप्रथम 1800 से 1850 के बीच का देखेंगे। सबसे पहला है कि 1835 में मैकाले का जो है शिक्षा नीति आती है, मैकाले की घोषणा। इसके तहत जो अंग्रेजी का, जो अंग्रेजी भी है उसको माध्यम बनाया गया, शिक्षा का माध्यम किसको बनाया गया? अंग्रेजी को। और बिहार के कई क्षेत्रों में अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा देने के उद्देश्य से जिला स्कूलों की स्थापना की गई। तो कई बार पूछेगा कि सर्वप्रथम जो है अंग्रेजों के द्वारा शिक्षा के लिए कितना ईस्वी में जो है खर्च करने की बात की गई थी और मतलब विकास हुआ है, तो मैकाले घोषणा से ही आपको अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया 1835 में। 1813 का चार्टर एक्ट आपने पढ़ा होगा, उसके तहत क्या था कि 1 लाख रुपया खर्च करने की बात की गई थी शिक्षा पर। तो यही आगे चल करके इम्प्लीमेंट होता है। 1835 में मैकाले की घोषणा होती है और शिक्षा नीति में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया जाता है। तो ये सब क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें कि बिहार में कई जिलों में जिला स्कूल का निर्माण हुआ, पटना में हुआ जिला स्कूल का निर्माण और पूर्णिया में। तो दो जगह, पटना और पूर्णिया में जो जिला स्कूलों का निर्माण हुआ था वो 1835 के ही मैकाले घोषणा के बाद हुआ था। उसके बाद 1844 ईस्वी में एक अंग्रेज, उनका नाम है एडम्स, उन्होंने साक्षरता सर्वेक्षण किया था कि कितने लोग साक्षर हैं बिहार में। तो उस समय के हिसाब से जो 1844 में जो जन साक्षरता दर देखा गया, जो कि मात्र साढ़े सात प्रतिशत था। बिहार की साक्षरता दर 1844 में कितनी थी? मात्र साढ़े सात प्रतिशत, यानी 100 लोगों में 7 से 8 लोगों को ही पढ़ना आता था। आप सोच सकते हैं कितना जो है भयावह स्थिति है। अठारह में पटना में सेंट जोसेफ स्कूल की स्थापना की गई और ये सब ईसाई मिशनरियां जो 1813 के चार्टर एक्ट के तहत भारत में आए थे, तो उन्हीं के द्वारा अब धीरे धीरे ईसाईकरण की प्रवृत्ति, यानी ईसाई धर्म में परिवर्तन करने के लिए जगह जगह जो है छोटे छोटे स्कूल खोले जाने लगे ईसाई मिशनरियों के द्वारा। और आगे चल करके बिहार में भी कई जगह पे जो है ईसाई मिशनरियों के माध्यम से जो अंग्रेजी माध्यम शिक्षा संस्थान स्थापित हुए, जैसे सेंट जोसेफ वगैरह आप स्कूल देखते होंगे, आज भी बहुत जगह आपको मिलेगा। तो ये सब ईसाई मिशनरियों के द्वारा ही शुरुआत किया गया था। और पटना में सर्वप्रथम अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी में, अगर पूछेगा कि बिहार में सेंट जोसेफ स्कूल की स्थापना कब की गई थी, तो याद रखिएगा अठारह सौ सैंतालीस। अब आते हैं 19वीं सदी का उत्तरार्ध, यानी 1850 के बाद। कई बार क्वेश्चन पूछ चुका है, वुड डिस्पैच कब आया था, तो अठारह सौ चौवन। बहुत ही वीवीआई लाइन है, वुड डिस्पैच कब आया था, तो अठारह सौ चौवन ईस्वी में। और इसके तहत क्या था कि जो अभी आपका आईटीआई है या पॉलिटेक्निक कॉलेज है, तो इसके तहत क्या हुआ था कि पहली बार व्यावसायिक एवं तकनीकी शिक्षा के विकास पर जोर दिया गया था। इंजीनियरिंग कॉलेज, मेडिकल कॉलेज, ये सब पर व्यावसायिक बिजनेस के लिए।
कि ऐसा पढ़ाई हो जिससे व्यापार हो, काम कर सके लोग। तकनीकी शिक्षा के विकास पर जोर दिया गया और फिर इससे संबंधित तकनीकी शिक्षा से संबंधित स्कूल के निर्माण किए गए थे। अठारह सौ चौवन का वुड डिस्पैच यही है। अब देखिए ये क्वेश्चन पूछा था पटना कॉलेज की स्थापना कब हुई थी, तो पटना कॉलेज की स्थापना अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में हुई थी। बिहार में उच्च शिक्षा से संबंधित सबसे पुराना संस्थान कौन सा है? पटना कॉलेज, और जिसकी स्थापना कब हुई है? तो अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में। आगे चल करके 1917 में यहाँ से कला जो आर्ट्स है उससे पीजी विभाग की भी स्थापना हुई। फिर 1919 में विज्ञान से संबंधित भौतिकी और रसायन विभाग की भी स्थापना हुई थी पटना कॉलेज में। फिर आगे चल करके पटना कॉलेज के ही तर्ज पे मुजफ्फरपुर, मुंगेर, रांची, हजारीबाग में भी शिक्षण संस्थान की स्थापना हुई थी। अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में मुजफ्फरपुर में बिहार साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना की गई थी। किसके द्वारा? इमदाद अली खां के द्वारा, जो कि विज्ञान तकनीकी क्षेत्र में बिहारियों द्वारा किया गया पहला संस्थागत प्रयास माना जाता है। कौन सा? तो साइंटिफिक सोसाइटी बिहार में मुजफ्फरपुर में इमदाद अली के द्वारा किया गया था। आगे चल करके इस सोसाइटी का जो एक शाखा पटना में भी खुला। ये क्वेश्चन कई बार पूछेगा आपको कि पटना समस्तीपुर का जो पूसा में जो कृषि अनुसंधान फार्म है, ठीक है, आगे चल करके कृषि विश्वविद्यालय के रूप में जाना जाता है उन्नीस सौ चार में, तो इसकी शुरुआत अठारह सौ अठहत्तर में ही अंग्रेज के समय में ही हो गई थी। समस्तीपुर के पूसा में अनुसंधान फार्म की स्थापना हुई जो कृषि संबंधित था। आगे चल करके उन्नीस सौ दो में हेनरी फिलिप के अनुदान से कृषि संबंधित शोध प्रयोग वहां पर स्थापित हुए और उन्नीस सौ चार में कृषि विश्वविद्यालय के रूप में ये देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय बना। तो ये क्वेश्चन बार बार पूछे गए हैं। पूना, ये सॉरी पूसा जो समस्तीपुर में है उसका जो कृषि विश्वविद्यालय है उसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चार ईस्वी में, ठीक है, जो कि भारत या बिहार के अर्थव्यवस्था के विकास में कृषि के क्षेत्र में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तो भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय है पूसा कृषि विश्वविद्यालय समस्तीपुर बिहार, ये भी आपको याद रखिएगा। अठारह सौ छियासी में पटना सिटी में मोमडन एल्गो अरबिक स्कूल की स्थापना की गई शमसुल उलेमा मोहम्मद हसन आदि के द्वारा। अठारह सौ छियासी में पटना में भूमि सर्वेक्षण डिपार्टमेंट सर्वे टेनिस स्कूल की स्थापना की गई जो कि तकनीकी ज्ञान से संबंधित है। फिर अठारह सौ सतासी में भागलपुर में टीएनवी तेज नारायण बनेली कॉलेज की स्थापना किया गया। अठारह सौ नवासी में पटना में बीएन कॉलेज का स्थापना किया गया। अठारह सौ संतानवे में मुंगेर में डीजे कॉलेज की स्थापना की गई, ठीक है। फिर आगे चल करके उन्नीस सौ नौ में पटना में लॉ कॉलेज की स्थापना हुई। फिर नारी शिक्षा की स्थिति को बेहतर करने के लिए, ठीक है, बांकीपुर में बालिका शिक्षा संबंधित इंटर स्तरीय महाविद्यालय की स्थापना की गई।
1917 में पटना विश्वविद्यालय की स्थापना की गई और कला संबंधित स्नातकोत्तर पीजी विभाग की स्थापना की गई। हाल में इस विश्व में 100 वर्ष पूरा किया है इस विश्वविद्यालय ने, पटना विश्वविद्यालय ने। तो ये क्वेश्चन पूछ, एक पटना यूनिवर्सिटी अलग है, ठीक है, और ये पटना विश्वविद्यालय अलग है। तो ये 1917 में इसकी स्थापना हुई, ये याद रखिएगा। फिर 1917 में एक सेंडलर आयोग का गठन हुआ, जिसने व्यावसायिक तकनीकी शिक्षा में डिप्लोमा डिग्री देने के उद्देश्य से महाविद्यालय स्थापना की बात की। फिर आगे चल करके अब क्या होगा, 1924 ईस्वी में पटना में इंजीनियरिंग कॉलेज, जो कि आपका अब पटना का एनआईटी बन चुका है, उसकी स्थापना होगी। बिहार का सबसे पहला इंजीनियरिंग कॉलेज खुला पटना में ही 1924 में। फिर आगे चल करके मुजफ्फरपुर में भी बना। फिर 1925 में पीएमसीएच का निर्माण हुआ, पीएमसीएच पटना में जो मेडिकल कॉलेज है उसका। फिर आगे चल के गया दरभंगा में भी बना। 1926 में आयुर्वेदिक कॉलेज की स्थापना हुई, आयुर्वेदिक स्कूल की स्थापना हुई पटना में। फिर 1926 में ISM Indian school of mines, चूंकि उस समय बिहार में ही था धनबाद, तो 1926 में धनबाद खनन शिक्षा से जुड़ा हुआ, कोयला के खनन से जुड़ा हुआ इंडियन स्कूल ऑफ माइंस की स्थापना हुई। 1928 में पटना साइंस कॉलेज, ये पूछ सकता है आपको, 1928 में पटना साइंस कॉलेज की स्थापना हुई। और ये क्वेश्चन पूछा है एक यहाँ से, कोई कॉलेज के बारे में ही पूछा है, तो एक बार देख लीजिएगा। फिर उन्नीस सौ उनतीस में पशु चिकित्सा जो वेटनरी कॉलेज है उसकी स्थापना हुई, ठीक है। उन्नीस सौ उनतीस में हार्टोंग कमेटी की रिपोर्ट आई, जिसमें कि माध्यमिक और उच्च शिक्षा में शिक्षित लोगों की संख्या बहुत कम थी। फिर उसके लिए पटना में उन्नीस सौ उनचालीस में government school of art and craft की भी स्थापना की गई। आर्ट एंड क्राफ्ट जो निफ्ट के तहत अब आ गया है आपका, national institute of fashion technology, ठीक है। इसे आगे चल करके पटना विश्वविद्यालय में शामिल कर दिया गया। उन्नीस सौ उनचालीस में छपरा में राजेंद्र कॉलेज की स्थापना की गई और दरभंगा में मिथिला कॉलेज की स्थापना, ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी की स्थापना किया गया। और 2004 ईस्वी में पटना इंजीनियरिंग कॉलेज को क्या कर दिया गया, एनआईटी कर दिया गया। 2008 में पटना में आईआईटी की स्थापना हो गई। 2012 में पटना में एम्स की स्थापना हो गई और 2015 में गया में आईआईएम की स्थापना हो गई। तो ये सब क्वेश्चन पूछ देगा, तो थोड़ा सिलसिलेवार ढंग से हमने आपको बताया है, तो एक अंदाज़ा भी आपको लग सकता है अगर आप एक दो बार रिवाइज कर लेते हैं कि कौन कॉलेज कब आया। तो थोड़ा सा देखिए, ये सब इतना जल्दी आपको याद होगा नहीं, लेकिन एक बार सुन लिए हैं तो एक अंदाज़ा रहेगा कि इस टाइम में इसका हुआ था निर्माण, सबसे पहले कौन हुआ, ठीक है। तो आज के क्लास में इतना ही, तीन चार टॉपिक हमने आपको बड़ा बड़ा टॉपिक कवर किया है। निश्चित रूप से तीन से चार क्वेश्चन एकदम फिक्स रखिएगा, चालीस नंबर में यहाँ से आएंगे ही आएंगे, क्योंकि इसमें हमने आपको बिहार का पॉलिटी का भी कुछ पोर्शन किया, बिहार का जो आपका प्रशासनिक स्वरूप है वो भी किया है, ठीक है। निश्चित रूप से क्वेश्चन आएंगे, बिहार का जनसंख्या से ही आपको दो तीन क्वेश्चन आ जाएगा, देखिएगा अच्छे से आप लोग रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है।
तो उम्मीद करते हैं कि निश्चित रूप से आपको समझ में आ रहा होगा और रेगुलर कंटिन्यू बने रहिए, निश्चित रूप से आप सफल होंगे। बार बार वीडियो को देखिए, कंटेंट में जितने भी पड़े वीडियो हैं अच्छे से देखिए, समझिए, बनाइए और टेस्ट सीरीज वगैरह लगाते रहिए, निश्चित रूप से आप सफल होंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।